विदेशी मीडिया में आई रिपोर्ट्स के मुताबिक अमेरिकी खुफिय एजेंसियों को आश्रंका है कि 31 दिसंबर के आसपास ISIS जैसा खुंकार आतन की संगठन इसलामबाद के चुनिंदा मशूर होटलों को अपना निशाना बना सकता है जहां विदेश्यों की आवजा ही रही है इसलिए अमेरिकी दुताबास ने सुरक्षा अलट चारी करते हुए कहा कि सरकार को इस बात की चानकारी मिली है कि कुछ अग्यात व्यक्ति चुट्टियों के दौरान पाकिस्तान की राज़ाने इसलामबाद के मेरियट होटल में अमेरिकी नागरी को पर हमला करने की साज़िश कर रहे है इस एडवाजरी में सरकार ने अमेरिकी नांगरी को को छुट्टी के दौरान मुशूर होटलों में जाने पर रोक लगाते हुए इसलामबाद में गैड जरूरी यात्रा से परहेस करने के लिए भी कहा है तरसल पाकिस्तान इस सिद अमेरिकी दौतावाज स्वरा या एडवाजरी जारी करने की वज़ा भी है हाल इमें इसलामबाद की बात करें तो इसलामबाद के देहाईशी इलाकों में हुए आत्म घाती बम दमाके के बाद अमेरिका की चिंता और भी जादा बढ़ गई है